हेलो दोस्तों आउनलाइन स्टेटी पॉइंट में आपका स्वागत है तो दोस्तों हमारी हिस्ट्री की सीरीज की ये नैक्स्ट वीडियो है जिसमें हम दैली सल्तनत का फर्स्ट पार्ट यानि की गुलाम वंश कवर करने वाले हैं इनका जो टाइम पिरेड है गुलाम वंश यानि की स्लेव डाइनस्ट्री का वो 1206 AD से 1290 AD तक का है तो प्रीवेस एयर में पूछे गए कोशन्स और उन से रिलेटे जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है वह हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो वीडियो को लास तक देखेगा और अगर वीडियो पसंद जाती है तो प्लीज लाइक कमेंट शेर जरूर करें तो आईए शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो सबसे पहले में बताना जाती हूँ आपको जो भी इंपॉर्टेंट रूलर्स जो भी शाषक रहे हैं स्लेव डाइनिस्टी के यानि कि गुलाम वन्शके तो वो कौन-कौन थे हम पहले उनके बारे में डिसकस कर लेते हैं तो जो संस्थापक थे वाइकॉन थे कुत्व बद्दी नेबग थे जो कि लगबग चार साल के लिए रहे हैं इनका जो राज था वह है चार साल के लिए था इसके बाद इल्दुतमिश आते हैं जो कि 1211 से लेके 1236 तक थे इसके बाद रजिया सुल्तान आती हैं जो 1236 से 1240 तक थी बहराम शाह, मसूर शाह और महमूद इनका टाइम पिरेट कोई बहुत जादा इंपॉर्टन नहीं है इसके बाद जो आपके सबसे लास्ट पावर्फुल रूलर है वाइकॉन है बलबल है तो इन सबसे रेटर जितने भी इंपॉर्टन फैक्ट्स हैं हम आगे की थी दोस्तो गुलाम वंच जो था देली सलतनत में सबसे पहला जो वंच इस्टाब्लिश हुआ था जिसकी स्थापना वही थी वैकॉन सा था गुलाम वंच था और इसके जो संस्थापक ते वह मैं बताना है वैकॉन थी एबक इनका जो पूरा नाह में क्या है कुट्व 1206 में गुलाम वन्ष की स्थापना की थी या फिर इन्हों ने 1206 में डेली सल्तनत की स्थापना की थी ठीके दोस्तों तो जो एबक से जोड़ी हो इंपॉर्टन बात है वो यह है कि संस्थापक थी गुलाम वन्ष के लेकिन इन्हें गुलाम वन्ष का वास्तविक संस्थापक नहीं माना जाता, क्यों नहीं माना जाता कि इन्होंने कभी भी खुद को सुल्तान की उपादी नहीं दी, सुल्तान का जो टाइटल था वह इन्होंने कभी भी अडॉप्ट नहीं किया इसलिए इन्हें सिर्फ संस्थापक बोला जाता है वास्विक संस्थापक नहीं बोला जाता ठीके दोस्तों इनके टाइम पर जो मेन कंस्ट्रक्शन हुए है कुतुब मिनार और कुववत उल इसलाम मस्जिद और अढ़ाई दीन का जोबड़ा ये तीन बहुत जादा प्रॉमिनेंट बिल्डिंग्स हैं जो इनके टाइम पर कंस्ट्रक्शन हुई थी हम इनके बारे में आगे बात करेंगे next question देखते हैं कुववत उल इसलाम मस्जिद का निर्माण किसके दौरा कराया गया था तो जैसा कि मैंने आपको बताया जो कुववत उल इसलाम मस्जिद है जो कि कहा है दिल्ली में है उसका जो निर्मान है वैं किसके द्वारा कराये गया था तो वैं कुत्व बुद्दीन एबक के द्वारा कराये गया था ठीके दोस्तों कुवत और इसलाम मस्जिद जो कहा है दैली में है ऐसा कहा जाता है कि हिंदू या फिर जैन जो मंदे था या कोई स्कूल था उसको तोड़कर इस मस्जित को बनाये गया था जो कि कहां है दिल्ली में है इसके बाद एक और इमपर्टेंट कांस्ट्रक्शन जोगे क्या है अढ़ाई दीन का जोँच्छन में है बंवाई गई थी तो वर किसलिक कोई पल्ली सल नात का वास्तविक संस्थाप कौन था तो तो जैसे कि मैंने आपको बताया दिली सल्थनत का गुलाम वन्षय उसकी स्थापना की किस ने थी तो वह किस ने की थी आपके कुछोग बुद्धिन एबक ने की थी लेकिन जो कि उनने कभी भी सुल्थान का टाइटल सुल्थान की उपादी जो है कभी भी धारण नहीं की थी इसलिए उन्हें जो है देली सल्थनत का वास्तविक संस्थापक नहीं बोला जाता तो देली सल्थनत के जो वास्तविक संस्थापक थे वह कौन थे? इन्होंने 1211 में, 11 से इनका टाइम पेरिड शुरू होता है, 1211 से लेके 36 AD तक का, इन्हें वास्तविक संस्थापक बोला जाता है, इन्हें खलीफा के दारा रिकोगनाइस किया गया था, और इन्होंने जो है टाइटल अडॉप्ट किया था किसका सुल्तान का, इसलिए इन्ह सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, एक और important बात ये है, कि जो कुतुब मीनार है, उसका जो construction है, उसका जो निर्मान है, वह शुरू हुआ था कुतुब बुद्दीन एबग के टाइम पर, लेकिन वो complete हुआ है, यानि कि पूरा हुआ है किसके टाइम पर, इल् निर्मान पूरा हुआ, तो किसके समय पर हुआ, इल्ट उत्मिश के समय पर हुआ, ठीके दोस्तों, next question देखते हैं, तराइन का त्रतिय युद्ध किसके बीच में हुआ था, हमें बताना है कि तराइन का त्रतिय युद्ध है, किसके बीच में हुआ था, तो सबसे पहले आ प्रतिविराद चोहान और मुहम्मद गौरी पहला हुआ था 1191 में और दूसरा हुआ था 1192 में जिसमें प्रतिविराद चोहान हार गए थे तो तरायन का थ्रतिय युद्ध है जो 1215 कब हुआ दोस्तों 1215 AD में हुआ किस किस के बीच हुआ तो यह इल्टुत मिष और याल्डो याल्डोस के बीच में हुआ था क्योंकि याल्डोस को लगता था कि कहीं याल्डोस जो है डैली सल्टनत पर अटेक ना करें ठीक है नाइक्स कोशन देखते हैं कुट्ब मीनार का निर्मान किसके शाशनकाल में पूरा हुआ था तो जैसा कि मैंने आपको बताया इसका जो इесто बीच के समय में पूरा हुआ था सो जो जो इसका निर्मान खत्म हुआ है याल्डोस का बताया है वा यहाद है इतना आपको याद रखना है ने कुशन दिखते हैं के दिल के पहली महिला शाशक थी हमें बताना है। तो तो बहती रजिया सुल्तान जो कि बेटी थी किसकी इन में जो एमप्रर वाली सारी कौालिटी इस वagnx ती इस वज़ां से जो सुल्ताना बने वह कौन बने रजिया सुल्तान बने इसलिए इनको देली सल्तनत की पहली महिला शाशक बोला जाता है और इनका जो टाइम पीरिड है वह कब से कब तब का है तो वह 1236 से लेके 1240 तक का है सिर्फ 4 साल इनका रूल रहा है हुआ ये था कि जब ये पहली महिला शाशक बनी तो इनके जो भी कोट के लोग थे जो भी नोवल्स थे वह बिल्कुल नहीं चाते थे कि कोई एक लेडी उनके उपर राज करे तो कई सारी कॉंस्पिरेसी जो थी वह इनके अगेंस्ट जो भी शड्यंत्रे वह रचे गए और भटिंडा में जिसका हैड कौन था रिवोल्ड कराया किसने था जो अलतूनिया था ये क्या था भटिंडा का गवर्नर था अलतूनिया इसने एक रिवोल्ड कराया जिसको सप्रेस करने के लिए जिसको रोकने के लिए ये भटिंडा गई और वहाँ पर इने क्या कर लिया ग कुछ रॉबर्स ने, कुछ डाकूओं ने उनकी हत्या कर दी, कैथल के पास में, ठीक है, डेली सल्टनत की पहली महिला शाशक थी, रजिया सुल्तान, नेक्स कोशन देखते हैं, मैं आपको स्टोरी से कनेक्ट करके इसलिए बताती हूँ, ताकि माइन में जो है, कॉंसेप्ट बैट जाए, सम्टाइम्स यह होता है, कि हम सिर्फ फैक्ट्स को रठते की कोशिश करते हैं, तो एक्जाम टाइम में हम उनको भूल जाते हैं, जब हमें किसी बचीज की स्टोरी याद होती है, तो हमारा जो है, कॉंसेप्ट क्लियर होता है, ठीक है, नेक्स कोशन दिखते ह रक्त और लोहो की नीती किसके द्वारा अपनाए गई थी, तो रक्त और लोहो की नीती है, यानि कि ब्लड और आयरन पॉलिसी है, वैं डैली सर्जनत के कौन से शाशक के द्वारा अपनाए गई थी, यह आमको बताना है, तो यह अपनाए गई थी, क्या सुद्दीन बलब के द्वारा दोस्तों इनकी जो kingship theory थी जो राजत्व का सिध्धान था उसी में नोंने इनकी जो रक्त और आयरन रक्त और लौ की जो नीती है यह नोंने अपनाई थी जिसमें की जो king होगा जो शाशक होगा वो head होगा और उसका जो है निरंग को शाशन होगा ठीके दोस्तों next question देखते हैं सिजदा पैवोस किसके द्वारा अपनाया गया था तो यह सिजदा पैवोस जो है एक तरीके की कहें की welcome का जो action होता है वह हुआ करता था जब भी आपका जो king है जो शाशक है जब यह court में आएगा तो आपको सिजदा पैवोस मतलब उनको जुक कर सलाम करना ह होता था तो यह किस शाशक के द्वारा शुरू किया गया था यह हमको बताना है तो यह भी ग्यास उद्दीन बल्बन के द्वारा शुरू किया गया था ठीक है दोस्तों next question देखते हैं नौरोज के त्योहार का आरम किस ने किया था तो जो नौरोज है यह एक फारसी त्योहार होता है नौरोज एक फारसी त्योहार है इसका जो आरम है डैली सल्दनत के किस शाशक ने किया था यह हमको बताना है तो इसका अंसर भी क्या है बल्बन है बल्बन नहीं जो फारसी तारीक ए फिरोज शाही किसके द्वारा लिखी गई थी तो दोस्तों यह बात हम यहां क्यों कर रहे हैं तारीक ए फिरोज शाही की क्योंकि जो हमने पड़ा पिछली कोशन में बलवन की जो रक्त और लहो की नीती है या फिर उसके जो राजत्व का सिध्धान्त है वह काफी इलाबरेटली एकस्प्लेइन किया गया है काफी अच्छे तरीके से एकस्प्लेइन किया गया है तारीक ए फिरोज शाही में जो कि किसके टाइम पर लिखे गई थी फिरोशा तुगलक के टाइम पर लिखे गई थी और किसने लिखे यह लिखे बर्नी ने जिया उद्दीन बर्नी इनका पूरा नाम है तारीख है फिरोशाही के रचना किसने की है जिया उद्दीन बर्नी काफ़ी important question next question देखते हैं तुर्क ए चहलगानी किसके द्वारा खत्म किया गया था तो दोस्तों तुर्क ए चहलगानी क्या था सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए तो तुर्क ए चहलगानी 40 लोगों का एक समू हुआ करता था जो आपका राजा होता था जो आपका शाशक होता था उसको असिस्ट करने के लिए कोई भी अगर उनको फैसला लेना है तो उसमें ये क्या करेंगे एडवाइस देने का काम करेंगे तो सबसे पहली बाद इसको शुरू किस ने किया था हमें ये भी पता होना चाहिए इसको शुरू किया था इल्तुत्मिष के द्वारा इल्तुत्मिष ने इसे स्टार्ट किया था जिसमें 40 नोबल्स हुआ करते थे और इसको खतम किया था बलवन के द्वारा क्योंकि हमने पढ़ा बलवन का राजत्व का सिद्धान्थ है उसमें वे बिल्कुल नहीं चाहते थे कि उनके किसी भी फैसले में किसी का भी हस्तक शेप हो इसलिए उन्होंने तुर्के चहलगानी को खत्म किया या अबॉलिश किया नेक्स कोशिन दिखते हैं दीवाने आरिस संबंदित था तो हमें बताना है दीवाने आरिस जो है एक पोस्ट हुआ करती है एक और इंपर्टन बाद में आपको बताती हूँ कि हिस्ट्री में कई बार ये जो पोस्ट के नाम है या कुछ टैक्सिस से रिलेटर जो पोस्ट होती है और नाम को हमको याद रखना है कई बार पूछ लिया जाता है कि ये डिपार्टमेंट किस चीज से कनेक्शन रखता है किसी से सम्मंदित है तो ये हमको पता होना चाहिए दीवाने आरिस जो है एक मिलिटरी डिपार्टमेंट हुआ करता था या फर हम कहें इसको सेना से सम्मंदित मंद्राल ballet जो था वह क्या था दीवाने आरिस इसको बोला जाता था आर्मी के जो देख रेख करने के लिए जो एक डिपार्टमेंट हुआ करता था वह कौन सा था दीवाने आरिस ठीक है नेक्स कोशन देखते हैं गुलाम वन्ष का अंतिम शाशक कौन था? तो जैसे कि मैं आपको बताया है संस्थापक कौन थे? गुलाम वन्ष के तुकुत बुद्दीन एबग थे? ठीके दोस्तों और तेली सल्तनात के वास्त्विक संस्थापक कौन थे? इलतुत मिश्थ थे और जो गुलाम वन्ष के जो अंतिम शाशक थे वह कौन थे? मुईजुद्दीन कैकुबाद थे यह जो थे, फैमिली मेंबर थे किसके ग्यासुद्दीन बलबन के? ग्यासुद्दीन बलबन के बाद जो सबसे लाँ सूलर रहे हैं गुलाम वन्ष के वह कौन थे मुई जुद्दीन कहकू बाद ठीक है एबग जो थे ये इसके संस्थापक थे next question देखते है मंगोलों के आकर्मन के खत्रे के समय सल्तनत का सुल्तान कौन था तो दोस्तों जो मंगोलों का आकर्मन सल्तनत पर होने वाला था तब हुआ नहीं था हम गुलाम वन्ष की बात करना है गुलाम वन्ष में जब मंगोलों का आकर्मन का खत्रा था उस समय जो है सुल्तान कौन था ये हमको बताना है तो जो इल्टुत्मिश थे वह सुल्तान थे जो जलाल उद्दीन मांग बरनी थे खौरिजम एम्पायर के ये रूलर थे जलाल उद्दीन मांग बरनी इनके उपर मंगोलों का अटेक हुआ आकर्मन हुआ तो इन्होंने मदद मांगी थी इल्टुत्मिश से अगर इल्टुत्मिश मदद कर देते तो शायद भारत पर भी उनके समय में मंगोलों का आकर्मन हो जाता लेकिन उन्होंने मदद करने से इंकार कर दिया इसलिए भारत पर इल्टुत्मिश के समय पर कोई भी मंगोलों का आकर्मन नहीं हुआ लेकिन खिलजी इसके टाइम पर जो है सबसे ज़्यादा मंगोलों के आकर्मन हुए थे next question देखते है जीतल बोला जाता था तो जो इल्टोत मिश्ट थे इन्होंने कुछ करंसी, कुछ मुद्राएं चलाएं थी जो silver की, जो चांदी की थी को टंका बोला जाता था और जो जीतल की जो थी, ये किस की होती थी copper यानि की तांबे की जो करंसी थी, तांबे की जो मुद्रा थी उसको क्या बोला जाता था जीतल बोला जाता, तो जीतल क्या है एक तरीके की मुद्रा है जो किस से बनी होती थी तामबे से बनी होती थी next question देखते है कुतोब मीनार के पाचवे मंजल का निर्मान किस ने कराया था तो जैसा कि मैंने आपको कुतोब मीनार के बारे में बताया कुतोब मीनार का जो construction है किस के समय में start हुआ था कुतोब बुद्दीन एबक के समय में हुआ था किस के समय में खतम हुआ था तो यह आपका हुआ था इल्टोथमिस के समय में और किस की remembrance में किस की याद में बनवाय गया था तो खाजा कुतोब बुद्दीन बक्तियार काकी के याद में बनवाय गया था और इसका जो पाँचवा मंजिल है पाँचवा फ्लोर है उसका जो निर्मान उसका कंस्रक्शन कराया गा था फिरोश शाह तुगलत के द्वारा दोस्तों ठीक है ये तीनों नाम आपको याद रखने है नेक्स्ट क्यूशन देखते हैं एक्ता प्रणाली की शुरुवात की थी जो एक्ता सिस्टम था जो एक्ता प्रणाली थी उसकी शुरुवात किसने की थी ये आमको बताना है इसकी शुरुवात इल्थुत मिशने की थी एक्ता प्रणाली क्या थी आपका जो पूरा प्रविंस होता था पूरा जो आपका तो इकता प्रणाली के शुरुवाज किस ने की थी? इल्थुतमिश ने की थी. Next question देखते हैं, कुतब बुद्धीन एबग की म्रत्यू कैसे हुई? तो कुतब बुद्धीन एबग थे, जो की संस्थापक थे, किसके दैली सल्तनत के, इनकी म्रत्यू कैसे हुई? को बताना है तो चौगान जो कि एक गेम होता है जिसको बोले जाता है पोलो ये खेलते समय घोडे से गिरकर कुतव बुद्धी नयवक की मृत्यू हुई थी ठीक है नेक्स कुशन देखते हैं चंगेज खान का वास्तविक नाम क्या था तो जैसा कि मैं आपको बता है जो मंग कोल आकरमन का तो इलतुत्मिश थे क्योंकि जो आपके जलाल अद्दीन मांग बरनी थे और उन्होंन से हेल्प मांगी थे लेकिन इन्होंने मना कर दिया था इसके लिए भारत पर इलतुत्मिश के समय पर कोई भी आकरमन नहीं हुआ तो मैं बताना है चंगेज खान का वास दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शाशक थी इनका टाइम प्रेड में आपको बताया था 1236 से लेके 1240 तक था और अलतुनिया जो थे इनके भटेंडा के गवर्नर थे जिनसे रजिया ने शादी कर ली थी और जब ये दोनों दिल्ली की और आ रहे थे तो कैथल के पास में दिल्ली सल्तनत की जो कैपिटल है वैं लाहौर से दिल्ली किसने शिफ्ट की थी तो जब एबक ने दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी गुलाम अनुष की स्थापना की थी तब जो कैपिटल थी वैं क्या थी लाहौर थी लेकिन इल्तुत मिश्ट जो थे इन्होंने भी एक्जाम में पूछ जाता है इलतोत मिश्क के द्वारा ही दिली को राजधानी बनाया गया था ठीक है दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन करवाती हूं कि सबसे पहले हमने बात की कुटब बुद्दीन एबक की तो कुटब बुद् सुल्तान का टाइटल अडॉप्ट नहीं किया था इन्होंने कभी सुल्तान की वपादिधारन नहीं की थी इनके टाइम के जो इंपॉड़न बात हमें याद रखना है वह तीन बिल्दिंग के कंस्ट्रक्शन हमें याद रखना है कुटब मिनार जिसका जो है निर्मान इनक कुटब बुद्दीन एबग् के द्वारा बनाए गई थी इसके बाद का अठाइग दीन का जोपरा जो मज्जिद है जो कहां है अजमेर में है यह भी इसको जानाए गई थी तो इल्टूतमिश की उस इन्हें डैली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक बोला जाता था क्यों दोस्तों और इन ही के टाइम पर जो है कुतब मीनार का निर्मान पूरा हुआ था और इन ही के टाइम पर भारत पर मंगोल आकरमन का खत्रा था लेकिन उन्होंने समस्दारी से जो अधिसिजन लिया और वह खत्रा टल गया ठीक है और इल्टुतमिश और यालदोस के बीच में नहीं तरायन का थर्ड बैटल हुआ था जो कि कब हुआ था 1215 में ठीक है इसके बाद हम बात करें रजिया की जो कि बेटी थी इलतुत मिश्की जो दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शाशक थी दोस्तों इनके बाद कोई भी इंपॉर्डन रूलर नहीं रहे इनके पास सिर्फ ब यह सारी इंपॉर्डन बात थी जो कि गुलाम मंज के बारे में थी इनहीं से कोशन पूछ जाते हैं इससे बाहर कोई भी फैक्त नहीं जाएगा ठीक है वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर जरूर करें